Hello everyone, Vidyarthi Vigyan Manthan state level camp 2024-25 ICAST preparation. पिछले वीडियोस में हमने नेशनल सोलर मिशन और पीएम सूर्य घर योजना के बारे में स्टडी किया था। उसी के आगे जो टॉपिक है कि जो three biggest solar parks of India हैं उनके की फीचर्स भी आपको पढ़ने हैं। तो उसी कड़ी में आज हम इस वीडियो में जो थ्री पार्क्स हैं उनका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले जो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट सोलर पार्क है अपने इंडिया में, उसको हम जानेंगे। इंडिया का भी है और वर्ल्ड का भी है, तो वो उसके बारे में समझेंगे। वो पार्क हमारा क्या है, features of Bhadla solar park, यानी कि जो bhadla solar park है ये बिगेस्ट सोलर पार्क है, इसके फीचर्स के बारे में अध्ययन करेंगे। उससे पहले यदि आप फर्स्ट टाइम चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें and share to all those students who are preparing for the VVM state level camp. I hope my videos help you for the preparation. So keep watching and support the channel. If you want to prepare more with live videos, then you can join the channel. So let's start. <clears throat> Bhadla solar park, इसके बारे में समझते हैं कि ये क्या है। It is the world's largest solar park. ये दुनिया का सबसे बड़ा सोलर पार्क है। लोकेशन कहाँ पे है? लोकेशन इसकी है भड़ला, फलोड़ी डिस्ट्रिक्ट, राजस्थान। भड़ला में ये है स्थित, फलोड़ी डिस्ट्रिक्ट में है राजस्थान, थार डेजर्ट, थार डेजर्ट और जोधपुर के पास में है ये। जोधपुर जो पॉपुलर सिटी है उसके पास में है। तो भड़ला फलोड़ी में इसका लोकेशन है। नेक्स्ट एरिया, ये कितने एरिया में फैला हुआ है? 14,000 एकर्स। देखिए जो क्वेश्चंस आएंगे वो एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे ICAST में, तो उसके लिए आपको जो की फीचर्स हैं यानी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको अच्छे से ध्यान देना है कि एरिया कितना है इसका, 14,000 एकर्स, या स्क्वायर किलोमीटर में भी इसको आप याद रखें। मान लीजिए उन्होंने स्क्वायर किलोमीटर में दे दिया तो फिर आप कंफ्यूजन ना हो, वहाँ कन्वर्ट करें बैठ के, टाइम कम मिलेगा आपको, 20 मिनट्स, तो उतने में आपको 20 क्वेश्चंस करने हैं। तो 56 स्क्वायर किलोमीटर या 14,000 एकर्स कह सकते हो। कैपेसिटी कितनी है? कैपेसिटी इसकी है 2245 मेगावाट। यहाँ पे एक और चीज़ समझनी है, मेगावाट और गीगावाट दोनों में आ सकता है आंसर। तो मेगावाट गीगावाट, यानी थाउजेंड से आप डिवाइड कर देंगे तो ये गीगावाट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसकी कैपेसिटी जो है वो 2245 मेगावाट या 2.245 गीगावाट है। ओनर कौन है? ओनर है आर आर ई सी एल। देखिए R R E C L का यहाँ पे क्या मतलब हुआ कि ये है कहाँ पे? राजस्थान में है। तो Rajasthan renewable energy corporation limited, R R E C L. Actually में हर स्टेट का अपना एक रिन्यूएबल एनर्जी कॉरपोरेशन लिमिटेड है, चाहे वो कोई भी स्टेट हो, है? तो ऐसे ही R R E C L जो है वो ओनर है, मतलब वही इसको पूरे तरीके से ऑपरेट कर रहा है। इस इनकी फुल फॉर्म्स ध्यान दे के जाना है या जो कौन इसको ऑपरेट कर रहा है इस समय पे उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। अभी इसका आगे फुल फॉर्म भी बता देंगे, Rajasthan renewable energy corporation limited. Number of panels, ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए कि कितने पैनल्स इसमें यूज होंगे, हो रहे हैं। टेन मिलियन, टेन मिलियन आप समझ सकते हैं, वन मिलियन कितना होता है? One million is equal to ten lakh, और टेन लाख को टेन से मल्टीप्लाई करोगे हंड्रेड लाख, तो हंड्रेड लाख मतलब एक करोड़ पैनल हो गए। It was developed in four phases. इसका पूरा जो कंस्ट्रक्शन हुआ था वो लगभग फोर फेजेज में कंप्लीट हुआ था, ये हमारा पूरा पार्क। नेक्स्ट फेज वन और टू में क्या काम हुआ? Rajasthan solar park development company limited यानी R S P D C L projects two phases of 745 megawatt in year 2015। 2015 में शुरुआत हुई और जो पहले दो फेज थे, first and two, one and two, उसमें जो Rajasthan solar park development company थी उसने इसका पूरा डेवलपमेंट किया, R S P D C L. ये भी ध्यान रखना, ये कंपनी जो है बनाई गई, अभी आगे बात करेंगे कैसे इसका फॉर्मेशन हुआ, और इसने ही डेवलप किया फर्स्ट और सेकंड फेज को। 745 मेगावाट जिसकी कैपेसिटी थी फर्स्ट फेज में, 2015 में ये स्टार्ट हुआ। सेकंड जो थर्ड फेज था, सूर्य ऊर्जा कंपनी डेवलप्ड, जो सौर सॉरी सौर ऊर्जा कंपनी थी उसने 1000 मेगावाट प्रोजेक्ट डेवलप किया। क्योंकि होता क्या है, ये पूरा एक साथ नहीं बन सकता है और किसी एक व्यक्ति एक कंपनी के द्वारा नहीं बनता है, तो कई सारी कंपनियों को अलग-अलग ऑप्शन मिलता है, तो वो यहाँ पे डेवलपमेंट करती है। क्योंकि बहुत बड़ा ये प्रोजेक्ट होता है, सालों इसमें लगता है, और फिर ये देखा जाता है वहाँ पे कैसी जगह है, कैसे वहाँ पे पहुँच पाता है सब सामान, तो टाइम लगता है इसमें। तो अलग-अलग कंपनियाँ अलग-अलग फेज़ में इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करती हैं सोलर पार्क्स को। नेक्स्ट है phase four, Adani renewable energy park developed 50 megawatt project. Adani renewable energy park जो था उन्होंने 50 मेगावाट प्रोजेक्ट को डेवलप किया फेज फोर में। अब यहाँ पे आगे आता है भडला को ही क्यों चूज किया गया इसके लिए, तो इसके लिए है कि Bhadla was chosen As it was a dry and barren region, ये इसलिए चूज किया गया क्योंकि ये बिल्कुल सूखा था, यहाँ पे कुछ भी पॉसिबिलिटीज़ नहीं है किसी भी लाइफ की। Dry and barren region in Jodhpur, Jodhpur के पास में, विद टेम्परेचर 46 टू 48 डिग्री, यहाँ का जो एवरेज टेम्परेचर है वो 46 टू 48 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। Nearest urban settlement is 80 kilometre away Phalodi town, यानी कि जो सबसे पास का अर्बन सेटलमेंट है शहर, वो फलोड़ी टाउन ही यहाँ सबसे पास में पड़ता है, तो वही सबसे पास में है, जो कि लगभग 80 किलोमीटर दूर है यहाँ से। तो इसलिए किसी को इम्पैक्ट भी नहीं कर रहा था। और जो लैंड थी वो गवर्नमेंट के अंडरटेकिंग में थी, जिसे लैंड एक्विजिशन में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो it is a part of 100 gigawatt solar energy grand plan up to 2022, यानी कि जो हमने नेशनल सोलर मिशन में पढ़ा था कि 2022 तक हमको 100 गीगावाट प्रोडक्शन करना है रिन्यूएबल एनर्जी का, तो 100 गीगावाट प्रोडक्शन जो करना था उसी का जो एक प्रोजेक्ट था, उसी का एक ऑब्जेक्टिव था कि नेशनल सोलर पार्क्स का स्थापना करना। तो इस सोलर पार्क की जो इस्टेब्लिशमेंट है उसी के तहत की गई थी। ये उसी नेशनल सोलर मिशन का ही एक पार्ट है Bhadla solar park. It reduces green house gas emissions, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है काफ़ी ज़्यादा। मतलब ये लगभग हर साल 4 million ton per year green house gas emission को कम कर रहा है, यानी कि इतनी ज़्यादा ये बिजली बना रहा है कि 4 million ton per year carbon emission को ये रिड्यूस कर रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। It was completely in is was complete it was completed in December 2018। 2018 में ये कंप्लीट हो गया था and completely operational in 20 March 2020, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे इंतजाम करने पड़ते हैं। पहले प्रोडक्शन हो गया, फिर उसको किस तरीके से ग्रिड में कनेक्ट करके भेजना है उसको, तो ये पूरा ऑपरेशन होने में इसको काफ़ी टाइम लग गया, यानी कि 2020 20 मार्च में ये कंप्लीट हुआ था। It is initiated by Rajasthan renewable energy corporation limited. अभी अभी मैंने बताया था शुरुआत में कि <clears throat> जो Rajasthan renewable energy corporation limited है, यही इसका ओनर भी है और इसी ने इसको शुरुआत किया था। And joint venture between the government of Rajasthan and ministry of new and renewable energy. तो इन दोनों के सहयोग से, यानी कि किसका किसके, government of Rajasthan and ministry of new and renewable energy, इन दोनों के ज्वाइंट सहयोग से आर आर ई सी एल ने इसकी शुरुआत की थी। चैलेंजेज क्या हैं, यहाँ जैसे रन हो रहा है तो इसमें बहुत सारे चैलेंजेज भी फेस करने पड़ते हैं।
तो कौन-कौन से चैलेंजेस हैं जो हमको यहाँ फेस करने पड़ते हैं इस सोलर पार्क को रन करने के लिए? सबसे जो बड़ी चैलेंज होती है, क्योंकि वहाँ पे क्या है, डेजर्ट रीजन है, थार डेजर्ट है। अब उस डेजर्ट रीजन में बहुत सारा डस्ट, सैंड, सैंड स्टॉर्म्स ये आते रहते हैं, तो उनको उनसे कैसे निपटा जाए? यदि सैंड आके कलेक्ट हो जाती है पैनल्स पे तो क्या होता है कि उसकी जो एफिशिएंसी है वो काफ़ी घट जाती है, फोर्टी परसेंट तक लगभग। तो डस्ट को कैसे वहाँ से हटाया जाए, तो उसको कैसे ओवरकम किया गया यहाँ पे। तो dust accumulation on solar park panels which reduces their efficiency and output. तो जो डस्ट जमा हो जाती है वो उसकी एफिशिएंसी को भी घटा देती है और इस प्रॉब्लम से कैसे निपटा जाए। It also faces dust storms and sand storms. Dust और सैंड स्टॉर्म्स भी आते रहते हैं ड्यू टू एरिड रीजन, सूखाग्रस्त इलाका है तो काफ़ी वहाँ पे ये प्रॉब्लम रहती है। तो इसके लिए जो इंजीनियर्स थे उन्होंने, क्योंकि पानी की भी कमी है वहाँ पे, इसलिए पानी का इस्तेमाल हम नहीं कर सकते हैं उनको साफ़ करने के लिए। तो क्या होगा, solar panels are cleaned by water free robotic cleaners, कि इनको सोलर पैनल्स को हम वाटर फ्री रोबोटिक क्लीनर्स के द्वारा, अ, साफ़ किया जाता है। उस पर ऑटोमेटिक रोबोट्स चलते रहते हैं एक तरफ से दूसरी तरफ तक और साफ़ करते हुए चले जाते हैं। और ये काम करता है एक company by Ecopia company. Ecopia एक कंपनी है जो कि इन, अ, जो सोलर पैनल्स हैं उनको साफ़ करने के लिए रोबोट्स बनाती है <clears throat> और वो रोबोट्स कंट्रोल होते हैं ह्यूमन के द्वारा। तो वो सारे पैनल्स जितने हैं उन पे डस्ट और स्टॉर्म को साफ़ करने के लिए वाटर फ्री रोबोटिक क्लीनर्स का यूज़ किया जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही, और जो पार्क बचे हैं वो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे। यदि हमारे वीडियो आपको पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें and share to other students who are preparing for the VVM state level camp 2024.